हाइडोजन गैस्ट बने लिए सिबसे पहले हमने पाने लिया है उसके बाद उसके अंदर कास्टिक सोडा को डाल दिया है अब हैल मुने फोईल देंगे और उसके छोटे-छोटे टुकुडे करके उनको भी इस बोतल के अंदर डाल देंगे और अब इसको एक बैलून से कवर कर देंगी देखे दोस्तों देरे-देर हमारी आइडोजन गैस्ट बनने लगी है दोस्तों यह रेक्शन बहुत ही हाईल याग जो थरमी को तिया हो इसके अंदर से बहुत ज्यादा ही ट्रिलीज होती है इसलिए क्रीपैकर के स्कुड़ गर पेबल टुबी ट्राइम मत करें तो दोस्तों देखिए आप बहुत ही तेजी से जुनी से आइडोजन गैस्ट रिलीज होने लग दी है अब हम बैलून को मिकाल लेंगी इसकुड के पास ले जाने पर देखिए दोस्तों क्या होता है